नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Mukesh Sahani किस साइड हैं, एनडीए के साइड हैं या महागठबंधन के साइड हैं, वो जल्द ही इसका ऐलान जो है वो कर देंगे। इससे पहले इस वक्त उनकी पार्टी के अंदर से बड़ी खबर आ रही है। बड़ी खबर ये कि आरा जिले से ताल्लुक रखने वाले पूर्व आईपीएस ब्रज किशोर सिंह जो हैं वो Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ज्वाइन करने वाले हैं। और जानकारी के मुताबिक कल यानी कि 10 जुलाई दोपहर को Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ब्रज किशोर सिंह जो है वो ज्वाइन करेंगे। तस्वीर स्क्रीन पर जो तस्वीर देख रहे हैं वो ब्रज किशोर सिंह की है। दिल्ली पुलिस में आईपीएस रहे हैं ब्रज किशोर सिंह। बतौर आईपीएस साफ छवि जो है इनकी रही है और कल Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ब्रज किशोर सिंह ज्वाइन करेंगे। ब्रज किशोर सिंह जो है आरा जिले से ताल्लुक रहते रखते हैं और इनके बेटे की शादी बीजेपी की विधायक श्रेयसी सिंह की बड़ी बहन से बीते महीने हुई थी और इस शादी में बड़े बड़े लीडरान जो हैं वो पहुंचे थे। चिराग हों या Mukesh Sahani हों या अशोक चौधरी हों, जेडीयू कोटे से मंत्री, सभी तमाम नेता जो हैं वो श्रेयसी सिंह की बड़ी बहन की शादी में पहुंचे थे। मिल रही जानकारी के मुताबिक पूर्व आईपीएस ब्रज किशोर सिंह जो हैं वो कल Mukesh Sahani की पार्टी जो है वो ज्वाइन करने वाले हैं। Mukesh Sahani जो हैं लगातार उनकी पार्टी जो है वो मजबूत होते जा रही है। धीरे धीरे कर कर धारदार नेता जो हैं वो उनकी पार्टी जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं। इस वक्त bihar की सियासी फ़िज़ा में बार्गेनिंग का पीरियड चल रहा है, लेकिन Mukesh Sahani के लिए ये पीरियड जो है वो नेताओं का ज्वाइनिंग पीरियड चल रहा है। लगातार नेता जो हैं एक एक करके उनके पार्टी में शामिल हो रहे हैं और कहा तक यहाँ जा रहा है कि ब्रज किशोर सिंह जो हैं वो VIP पार्टी के टिकट पर आरा लोकसभा सीट से ताल भी ठोक सकते हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.